C I E T N C E R T दोरा प्रस्तुत है, प्रक्षा बारा के लिए हिंदी की दोनी पाठे पुस्तक आरो भाग दो पाठ संख्या 13, लेखक धर्मवीर भारती, प्रिष्ठ संख्या 97 से 105, पाठ काले मेघा पानी दे प्रिष्ठ संख्या 97 लेखक परिचे, लेखक धर्मवीर भारती, जन्म सन 1926 इलहबाद उत्तर प्रदेश, प्रमुख रचनाए, कनुप्रिया, साथ गीत वर्ष, ठंडा लोहा ये सब कविता संग्रह हैं, बंद गली का आखरी मकान, ये कहनी संग्रह है, सूरज का सात्वां घोड़ा, गुनाहों का देवता, ये उपन्यास हैं, अंधा युग ये गीती नट्य है, पश्यंती, कहनी अनकहनी, मानव मूल्य और सहित्य, ठेले पर हिमाले, ये सब निबंध संग्रह हैं, प्रमुख सम्मान, पदमुश्री, व्यास सम्मान, एवं सहित्य के कई अन्य राष्ट्रिय पुरस्कार, निधन सन 1997 उन्होंने लिखा था, अपनी सहज प्रवृत्यों को मारो मत, लेकिन उनके दास भी ना बनो, जीवन के सहज प्रवाह में उन्हें आने दो, फली भूत होने दो, पर यदि वे निरंकुष्टा से हावी होने लगें, तो उन्हें भस्म कर देने की ते जस्विता और आत्म न अंत्रन भी रखो। यह भी है कि हर उम्र और हर वर्ग के पाठकों के बीच उनकी अलग अलग रचनाएं लोकप्रिये हैं, वे मूल रूप से व्यक्ति स्वातंत्रिय, मानविय संकट एवं रोमानी चेतना के रचनाकार हैं, तमाम सामाजिकता एवं उत्तरदाइत्वों के बावजूद उनकी रचनाओं में व्यक्ति की स्वतंत्रता ही सर्वो परी है, रूमानियत उनकी रचनाओं में संगीत में लैकी तरह मौजूद है, उनका सरवाधिक लोकप्रिय उपन्यास गुनाहूं का देवता एक सरस और भाव प्रवन प्रेम कथा है, दूसरे लोकप्रिय उपन्यास सूरज का सात्वा घोडा पर हिंदी फिल्म भी बन चुकी है, इस उपन्यास में प्रेम को केंद्र में रख कर निम्न मध्यवर्ग की हताशा, आर्थिक संगर्ष, नैतिक विचलन और अनाचार को चित्रित किया है, स्वतंत्रता के बाद गिर्ते हुए जीवन मूल्य, अनास्था, मोहभंग, विश्व युद्धों में उपजा हुआ डर और अमानवीयता की अभिव्यक्ति अंधा युग में हुई है, अन्धा युग गीती सहित्य के श्रेष्ट गीती नाट्यों में है, मानव मूल्य और सहित्य पुस्तक समाज सापेक्षिता को सहित्य के अनिवार्य मूल्य के रूप में विवेचित करती है, इन विधाओं के अलावा भारती जी ने निबंध और रिपोर्टाज भी लिखे, उनके गद्य लिखन में सहजता और आत्मियता है, बड़ी से बड़ी बात वो बातचीत की शैली में कहते हैं, और सीधे पाठकों के मन को छू लेते हैं, एक लंबे समय तक हिंदी की सापता पत्री का धर्म युग, फिलहाल इसका प्रकाशन बंध है, के संपादक रहते हुए हिंदी पत्रकारिता को सजा समार कर गंभीर पत्रकारिता का एक मानक बनाया, प्रिष्ट संक्या अठानवे पाठ परिचे, यहां प्रस्तुत संसमरण काले मेघा पानी दे में, लोक प्रचलित विश्वास और विज्ञान के द्वंध्व का सुन्दर चित्रण है, विज्ञान का अपना तर्क है और विश्वास का अपना सामर्थ्य है, इसमें कौन कितना सार्थक है, पढ़े लिखे सामाज को उद्वेलित करता रहता है, इसी दुविधा को लेकर लेखक ने पानी के संदर्भ में प्रसंग रचा है, आशाढ का पहला पकवारा बीत जाने के बाद भी खेती और बहुकाज प्रयोग के लिए पानी न हो तो जीवन चुनोतियों का घर बन जाता है, और उन चुनोतियों का निराकरण विज्ञान न कर पाए, उत्सव धर्मी भारतिय समाज चुप नहीं बैठता, वह किसी जुगाड में लग जाता है, प्रपंच रचता है, और हर कीमत पर जीवित रहने के लिए अशिक्षा और बेबसी के भीतर से उपाए और काट की करता है, लेखक ने अपने किशोर जीवन के इस संसमरण में दिखलाया है कि अनावरिष्टी दूर करने के लिए गाउं के बच्चों की इंदर सेना द्वार द्वार पानी मांगते चलती है, और लेखक का तरकशील किशोर मन भीशन सूखे में उसे पानी की निर्मम बरबा करदी के रूप में देखता है, इसे किशोर मन का वितर्क नहीं, वैज्यानिक तरक ही कहना चाहिए और विज्यान विशय की इतने दीर्ग काल तक पढ़ाई और विज्यान उपलब्ध आविशकारों से अपने जीवन को भौतिक सुख सुविधाउं से भरते रहने के बाव जा सकता है, पर जनता के सामोहिक चित में बैठे विश्वासों का क्या करें, जिन से संचालित होने वाले कुछ लौकिक, कर्मकांड, संस्कृती की घटना के रूप में हमें लगते हैं, यदि वे विश्वास प्रद्यक्षते, जानलेवा या नसल जाती, मजहब और लिंग के आधार पर किसी समुदाई के लिए अपमान जनक हों, तब तो उन्हें अंधविश्वास कहकर, उनका श्विग्राती श्विग्र निराकरण ही एक मात्र करतव्य है, पर यदि कुछ विश्वास विज्ञान सम्मत ना होकर भी उक्त तरह से हानिकर ना हों, तो उनके साथ भी उसी प्रकार का बरताव क्या उचित है, ऐसा करने में क्या हमारे संस्कृत के मन के खाले-खाले हो जाने का खतरा नहीं है, प्रेश्वास की भी तो एक रचनात्मक भूमिका हो सकती है, आपातकाल में निराशा दूर करने या अधिरता को थामने, अथ्वा विभक्त जन चेतना को जोडने के अर्थ में, अब सवाल रह जाता है कि बारिश के लिए किये जाने वाले उक्त भूले प्रियत्न किस कोटी के अंतरगत हैं, लेखक ने कोई निर्ण नहीं दिया है, पर एक बात स्पस्ट होती है कि जीजी की संतुष्टी और अपने प्रती उनका सदभ भाव बचाय रखने के लिए वह उन तमाम रिती रिवाजों को उपरी तोर पर ही सही अपनाने को बचपन में बाध्य बना रहता था, इससे क्या संकेतली आ जा सकता है, विज्ञान का सत्य बढ़ा है या सहज प्रेम का रस या दोनों काले मेघा पानी दे उन लोगों के नाम थे इंदर सेना या मेधक मंडली बिलकुल एक दूसरे के विपरीत जो लोग उनके नगन स्वरूप शरीर, उनकी उचल कूद, उनके शोर शराबे और उनके कारण गली में होने वाले कीचड कांदों से चिड़ते थे, वे उन्हें क उनकी अगवानी गालियों से होती थी, वे होते थे 10-12 बरस से 16-18 बरस के लड़के, सांवला, नंगा बदन, सिर्फ एक जांगिया या कभी-कभी सिर्फ लंगोटी, एक जगह इकठे होते थे, पहला जैकारा लगता था, बोल गंगा मैया की जै, जैकारा सुनते ही लोग सा जावधान हो जाते थे, स्त्रियां और लड़कियां चज्जे, बार्जे से जांकने लगती थी, और यह विचित्र नंग धड़ंग टोली, उचलती, कूदती, समवेत, पुकार लगाती थी, काले मेघा पानी दे, गगरी फूटी, बैल प्यासा, पानी दे, गुर्धानी द पानी दे, उचलते, कूदते, एक दूसरे को धकियाते ये लोग, गली में किसी दुमहले मकान के सामने रुक जाते, पानी दे मया इंदर से ना आई है, और जिन घरों में आखिर जेठ या शुरू आशाड के उन सूखे दिनों में पानी की कमी भी होती थी, जिन घरों के उन घरों से भी सहेज कर रखे हुए पानी में से बाल्टी या घड़े भर भर कर इन बच्चों को सर से पैर तक तर कर दिया जाता था, ये भीगे बदन मिट्टी में लोट लगाते थे, पानी फेकने से पैदा हुए कीचड में लथपत हो जाते थे, हाथ, पाउं, बदन, मुँ, पेट सब पर गंदा कीचड मल कर फिर हांक लगाते बोल गंगा मैया की जै और फिर मंडली बांध कर उचलते, कूदते अगले घर की ओर चल पड़ते बादलों को टेरते काले मेघा पानी दे वे सचमुच ऐसे दिन होते जब गली मुहला, गाव शहर, हर जगे लोग गर्मी में भुन-भुन कर त्राही माम कर रहे होते जेट के दस्तपा बीत कर आशाड का पहला पकवारा भी बीत चुका होता पर क्षितिज पर कहीं बादल की रेख भी नहीं दीखती होती कूए सूखने लगते नलों में एक तो बहुत कम पानी आता और आता भी तो आधी रात को भी मानो खौलता हुआ पानी हो शहरों की तुलना में गाव में और भी हालत खराब होती थी जहां जुताई होनी चाहिए वहां खेतों की मिट्टी सूख कर पत्थर हो जाती फिर उसमें पपड़ी पढ़कर जमीन फटने लगती लू ऐसी की चलते चलते आदमी आधे रास्ते में लू खाकर गिर पड़े धोर डंगर प्यास के मारे मरने लगते लेकिन बारिश का कहीं नाम निशान नहीं ऐसे में पूजा पाठ कथा विधान सब करके लोग जब हार जाते तब अंतिम उपाई के रूप में निकलती यह है इंदर सेना वर्षा के बादलों के स्वामी हैं इंदर और इंदर की सेना टोली बांध कर कीचड में लथपत निकलती पुकारते हुए मेघों को पानी मांगते हुए प्यासे गलों और सूखे खेतों के लिए पानी की आशा पर जैसे सारा जीवन आकर टिक गया हो बस एक बात मेरे समझ में नहीं आती थी कि जब चारों ओर पानी की इतनी कमी है तो लोग घर में इतनी कठनाई से इकठा करके रखा हुआ पानी बाल्टी भर भर कर इन पर क्यों फैकते हैं कैसी निर्मम बरबादी है पानी की देश की कितने क्षती होती है इस तरह के अंधिविश्वासों से कौन कहता है इंद्र की सेना अगर इंद्र महराज से ये पानी दिलवा सकते हैं तो खुद अपने लिए पानी क्यों नहीं मांग लेते क्यों महले भर का पानी नश्ट करवाते गूमते हैं नहीं यह सब पाखंड है अंधिविश्वास है ऐसे ही अंधिविश्वासों के कारण हम अंग्रेजों से पिछड गए और गुलाम बन गए मैं असल में था तो इन्हीं मेढक मंडिली वालों की उमर का पर कुछ तो बचपन के आर्य समाजी संसकार थे और एक कुमार और एक कुमार सुधार सभा कायम हुई थी उसका उपमंत्री बना दिया गया था सो समाज सुधार का जोश कुछ ज्यादा ही था अंध विश्वासों के खिलाफ तो तरकस में तीर रख कर घूंता रहता था मगर मुश्किल यह थी कि मुझे अपने बचपन में जिससे सबसे ज्यादा प्यार मिला वे थी जी जी यूँ मेरी रिष्टे में कोई नहीं थी उमर में मेरी मा से भी बड़ी थी पर अपने लड़के बहु सब को छोड़ कर उनके प्राण मुझी में बस्ते थे और वे थी उन तमाम रिती रिवाजों तीज त्योहारों पूजा अनुष्ठानों की खान जिन्हें कुमार सुधार सभा का यह उपमंत्री अंध विश्वास कहता था और उन्हें जड से उखाड फेकना चाहता था पर मुश्किल यह थी कि उनका कोई पूजा विधान, कोई त्योहार अनुष्ठान मेरे बिना पूरा नहीं होता था दिवाली है तो गोबर और कौडियों से गोवर्धन और सत्या बनाने में लगा हूँ जन्माष्ट मी है तो रोज आठ दिन की जहांकी तक को सजाने और पंजीरी बाटने में लगा हूँ हर चट है तो छोटी रंगीन कुलियों में भूजा भर रहा हूँ किसी में भुना चना, किसी में भुनी मटर, किसी में भुने अरवा चावल, किसी में भुना गेहूं जी जी यह सब मेरे हाथों से कराती, ताकि उनका पुन्य मुझे मिले, केवल मुझे लेकिन इस बार मैंने साफ इंकार कर दिया नहीं फैकना है मुझे बाल्टी भर भर कर पानी इस गंदी मेधक मंडिली पर जब जीजी बाल्टी भर कर पानी ले गई उनके बुढे पाउं डगमगा रहे थे हाथ काँप रहे थे तब भी मैं अलग मुझ फुलाए खड़ा रहा शाम को उन्होंने लड़ू मठ्री खाने को दिये तो मैंने उन्हें हाथ से अलग खिसका दिया मुझ फेर कर बैठ गया जीजी से बोला भी नहीं पहले वे भी तम-तम आई लेकिन ज्यादा देर तक उनसे गुस्सा नहीं रह गया पास आकर मेरा सर अपनी गोद में लेकर बोली देख भाईया रूठ मत मेरी बात सुन ये सब अंधविश्वास नहीं है हम इन्हें पानी नहीं देंगे तो इंदर भगवान हमें पानी कैसे देंगे मैं कुछ नहीं बोला फिर जी जी बोली तू इसे पानी की बरबादी समझता है पर यह बरबादी नहीं है यह पानी का अर्ग्य चड़ाते हैं जो चीज मनुश्य पाना चाहता है, उसे पहले देगा नहीं, तो पाएगा कैसे? इसलिए रिशी मुनियों ने दान को सबसे उंचा स्थान दिया है. रिशी मुनियों को काहे बदनाम करती हो जीजी, क्या उन्होंने कहा था कि जब आदमी बूंद बूंद पानी को तरसे, तब पानी कीचड में बहाओ? प्रिश्ट संख्या एक सो तीन कुछ देर चुप रही जीजी, फिर मठरी मेरे मुह में डालती हुई बोली, देख, बिना त्याग के दान नहीं होता, अगर तेरे पास लाखों करोडों रुपए हैं, और उसमें से तू दो-चार रुपए किसी को दे दे, तो ये क्या त्याग हुआ? त्याग तो वह होता है कि जो चीज तेरे पास भी कम है, जिसकी तुझको भी जरूरत है, तो अपनी जरूरत पीछे रख कर दूसरे के कल्यान के लिए उसे दे, तो त्याग तो वह होता है, दान तो वह होता है, उसी का फल मिलता है, फलवल कुछ नहीं मिलता, सब धकोसला ह मैंने कहा तो पर कहीं मेरे तरकों का किला पस्त होने लगा था मगर मैं भी जिद परड़ा था फिर जीजी बोली देख तू तो अभी से पढ़ लिख गया है मैंने तो गाउं के मदरसे का भी मूँ नहीं देखा पर एक बात देखी है कि अगर 30-40 मन गेहूं उगाना है तो किसान 5-6 सेर अच्छा गेहूं अपने पास से लेकर जमीन में क्यारियां बना कर फेक देता है उसे बुआई कहते हैं यह जिस उखे हम अपने घर का पानी इन पर फेकते हैं वह भी बुआई है यह पानी गली में बोईंगे तो सारे शहर, कस्बा, गाउं पर पानी वाले बादलों की फसल आ जाएगी हम बीज बना कर पानी देते हैं फिर काले मेगा से पानी मांगते हैं सब रिशी मुनी कह गए हैं कि पहले खुद दो तब देवता तुम्हें चोगुना, अठ गुना करके लोटाएंगे भाईया यह तो हर आदमी का आचरण है जिससे सब का आचरण बनता है यह था राजा तथा प्रजा सिर्फ यही सच नहीं है सच यह भी है कि यह था प्रजा तथा राजा यही तो गांधी जी महराज कहते हैं जी जी का एक लड़का राष्ट्रिय आंदोलन में पुलिस की लाठी खा चुका था तब से जी जी गांधी महराज की बात अकसर करने लगी थी इन बातों को आज पचास से ज्यादा बरस होने को आए पर ज्यों की त्यों मन पर दर्ज हैं कभी कभी कैसे संदर्भों में ये बातें मन को कचोट जाती हैं हम आज देश के लिए क्या करते हैं मांगे हर क्षेत्र में बड़ी बड़ी है पर त्याग का कहीं नाम निशान नहीं है अपना स्वार्थ आज एक मात्र लक्षे रह गया है हम चटखारे लेकर इसके या उसके भ्रष्टाचार की बाते करते हैं पर क्या कभी हमने जाचा है कि अपने इस्तर पर अपने दायरे में हम उसी भ्रष्टाचार के अंग तो नहीं बन रहे हैं काले मेगा दल के दल उमरते हैं पानी जमा जम बरसता है पर गगरी फूटी की फूटी रह जाती है बैल पियासे के पियासे रह जाते हैं आखिर कब बदलेगी यह इस्थिती परिश्ट संख्या 104 अभ्यास पाठ के साथ प्रश्ण एक लोगों ने लड़कों की टोली को मेढक मंडली नाम किस आधार पर दिया ये टोली अपने आपको इंदर सेना कहकर क्यों बुलाती थी प्रश्ण दो जीजी ने इंदर सेना पर पानी फेके जाने को किस तरह सही ठैराया प्रश्ण तीन पानी दे गुर्धानी दे मेगों से पानी के साथ साथ गुर्धानी के मांग क्यों की जा रही है प्रश्ण चार गगरी फूटी बैल पियासा इंदर सेना के इस खेलगीत में बैलों के पियासा रहने की बाद क्यों मुखरित हुई है प्रशन पाच इंदर सेना सबसे पहले गंगा मया की जै क्यों बोलती है नदियों का भारतिय सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश में क्या महत्व है प्रश्न छे, रिष्टों में हमारी भावना शक्ती का बढ़ जाना, विश्वासों की जंगल में सत्य की राह खोश्ती हमारी बुद्धी की शक्ती को कमजोर करती है, पाठ में जीजी के प्रती, लेखक की भावना के संदर्ब में इस कथन के आउचिति की समीक्षा कीजिए प्रेणा स्रोत हो सकती है, क्या आपके स्मृती कोश में ऐसा कोई अनुभव है, जब युवावने संगठित होकर समाजो पयोगी रशनात्मक कारे किया हो, उलेख करें प्रशन दो, तकनीकी विकास के दौर में भी भारत की अत्विवस्था क्रशी पदनर भर है, क्रशी समाज में चैत्र बैशाक सभी माह बहुत मातुपूर्ण हैं, पर आशाण का चड़ना उनमें उल्हास क्यों भर देता है प्रशन तीन, पाठ के संदर में इसी पुस्तक में दी गई निराला की कविता, बादल राग पर विचार कीजिए, और बताईए कि आपके जीवन में बादलों की क्या भूमिका है प्रशन चार, त्याग तो वह होता, उसी का फल मिलता है, अपने जीवन के किसी प्रसंग से इस सूक्ती की सार्थक्ता समझाईए प्रशन पाँच, पानी का संकट बरतमान इस्थिती में भी बहुत गहराया हुआ है इसी तरह के परियावरण से संबध अन्य संकटों के बारे में लिखिए प्रशन चे, आपकी दादी नानी किस तरह के विश्वासों की बात करती हैं ऐसी स्थिती में उनके प्रति आपका रवया क्या होता है, लिखिए चर्चा करें प्रशन एक, बादलों से संबंधित अपने अपने क्षेतर में प्रचलित गीतों का संकलन करें तथा कक्षा में चर्चा करें प्रशन दो, पिछले 15-20 सालों में परियावरण से छेड़चार के कारण भी प्रकृती चक्र में बदलावाया है जिसका मौसम, जिसका परिणाम मौसम का असंतुलन है वर्तमान, बाड मेर, राजस्थान में आई बाड, मुंबई की बाड, तथा महाराष्ट का भोकंप, या फिर सुनामी भी इसी का नतीजा है इस प्रकार की घटनाओं से जुड़ी सूचनाओं, चित्रों का संकलन कीजिए और एक प्रदर्शनी का आयोजन कीजिए जिसमें बाजार दर्शन पार्ट में बनाए गए विग्यापनों को भी शामिल कर सकते हैं और हाँ, ऐसी स्थीतियों से बचाओं के उपाये पर परियावरन विशिशग्यों की रायक को प्रदर्शनी में मुख्य स्थान देना ना भूले विग्यापन की दुनिया प्रश्न एक, पानी बचाओं से जुड़े विग्यापनों को एकत्र कीजिए इस संकट के प्रती चेतावनी बरतने के लिए आप किस प्रकार का विग्यापन बनाना चाहेंगे प्रिश्ट संख्या एक सो पाँच शब्द छवी गुर्धानी यानि गुर्ध और चने से बना एक प्रकार का लड्डू टेरते अर्थात पुकारते दस्तपा यानि तपते दस दिन पकवारा अर्थात पंदरह दिन की आवादी धोर धंगर यानि पशु सतिया अर्थात स्वास्तिक चिन अर्ग्य यानि जल चढ़ाना अर्वा चावल अर्थात ऐसा चावल जिससे धान को बिना उबाले निकाला गया हो हर छट याने जन्माष्ट में के दो दिन पूर्व मनाया जाने वाला पर्व पूर्वी उतर प्रदेश से संबन देते भूजा अर्थात भुना हुआ अन्य किला पस्त याने हार जाना इसी के साथ आरो भागदो का पाट तेर है यहां समाप्त हुआ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत